हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जैसा सी न्यू वैकेंसी आउट हो चुकी है, इसी के बारे में बात करेंगे। सैलरी आपको इक्यासी हज़ार रुपये तक मिलेगा। अगर मैं पोस्ट की बात करूं तो चार हज़ार पाँच सौ चौवन पोस्ट यानी कि four hundred fifty four post आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूं अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं क्या, यूपी बिहार वाले लोग? Yes, my answer is yes. Other state वाले भी एलिजिबल हैं जनरल कैटेगरी में। यहाँ से देख लीजिए, इस वीडियो में हम लोग योग्यता, चयन प्रक्रिया, syllabus के बारे में बात करेंगे और इसे केवल सीरियस स्टूडेंट ही देखें, जिनके, जिनको लगता है कि ये जो है बहुत कम पोस्ट है, तो प्लीज़ इस वीडियो को ना देखें, आप वापस जा सकते हैं। बहुत ही कम पोस्ट है अगर आपको लग रहा है तो आप जो है बड़े पोस्ट की तैयारी करने में लग जाइए। अब देखिए, मैं आपको सीधे पीडीएफ की ओर लेकर चलूंगा, बिल्कुल भी आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। ये रहा पीडीएफ इनका, यहाँ से आप देख पाओगे झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा जो है ये विवरणिका निकाली गई है। और अगर मैं विज्ञापन संख्या की बात करूं तो चौबीस बटा दो हज़ार चौबीस और ये नियमित रिक्रूटमेंट है, परमानेंट वाली वैकेंसी है। J S S C C E दो हज़ार चौबीस के नाम से ये जाना जाएगा। हिंदी में बोलूँ तो झारखंड सचिवालय आशु लिपिक प्रतियोगिता परीक्षा 2024 के नाम से ये जाना जाएगा। परीक्षा शुल्क सौ रुपये है। अदर स्टेट से हो आप, कहीं से भी हो, सौ रुपये में इस फॉर्म को आप भर सकते हो। क्लियर है? अगर आप झारखंड के अनुसूचित जाति या फिर जनजाति से आते हो तो पचास रुपये में इस फॉर्म को आप भर पाओगे। आगे देखिए, यहाँ पे कुछ और बातें बताई गई है, वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। देखिए, यहाँ से आप जो है विवरण देख सकते हो किसके लिए कितनी पोस्ट यहाँ पे जो है वैकेंट रखी गई है। यहाँ से देख लीजिए, जो जनरल पोस्ट है वो एक सौ बिरासी पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए 118 पोस्ट है, इसके अलावा अनुसूचित जाति के लिए 45, अति पिछड़ा वर्ग के लिए जो है आपको सैंतीस, पिछड़ा वर्ग के लिए 27 और ईडब्ल्यूएस के लिए 45 पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। आगे देखिए, कुछ और बातें यहाँ पे बताई गई है, वो यहाँ से आप देख पाओगे। सैलरी आपकी जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से स्टार्ट होकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक जाएगी। यहाँ से देख लीजिए कुछ और। अगर मैं न्यूनतम योग्यता की बात करूं, सबसे जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है, तो देखिए जिस डेट को आप फॉर्म भर रहे हो उस डेट तक आपके पास जो है न्यूनतम योग्यता जो है, अर्हता जो है वो हो जानी चाहिए। अगर आपने ओलंपिक वगैरह में मेडल वगैरह जीता है तो आपको यहाँ पे जो है छूट भी मिलेगी। क्लियर है यहाँ तक? अब यहाँ से देख लीजिए, उम्र सीमा की गणना एक आठ दो हज़ार चौबीस के अकॉर्डिंग की जाएगी। अगर मैं बात करूं न्यूनतम की उम्र सीमा की तो 21 साल के अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं कि टोटल जो है जनरल कैटेगरी वाले और जो ईडब्ल्यूएस वाले हैं उनकी 35 वर्ष तक जो है आप इस फॉर्म को भर पाओगे। अगर आप अत्यंत पिछड़ा वर्ग या फिर पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो से आते हो तो सैंतीस साल तक आप इस फॉर्म को भर पाओगे। महिला अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हो या फिर किसी भी कैटेगरी से आते हो तो अड़तीस साल तक इस फॉर्म को आप भर पाओगे। अब यहाँ से देख लीजिए, जो अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के पुरुष और महिला हैं उनके लिए 40 साल यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। क्लियर है यहाँ तक? अब यहाँ से देख लीजिए कुछ और बातें। पात्रता की अगर मैं बात करूँ तो परीक्षा में बैठने की अनुमति पूर्णतः औपबंधिक है और परीक्षा में प्रवेश पत्र जो है निर्मित होना ये जरूरी नहीं बताता है कि आपके पास सारी योग्यता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ये बातें पता चलेगी। आरक्षण के लिए आपको झारखंड का होना अनिवार्य है, अगर आप यहाँ के हो तभी आपको जो है आरक्षण यहाँ पे मिलेगा। जाति प्रमाण पत्र जो है आपको बनवाना होगा, आवासीय प्रमाण पत्र भी आपको यहाँ पे बनवाना होगा। क्लियर होगी यहाँ पर सारी बातें। ऑनलाइन भरने के लिए जो है आपको वेट मिनट, ये बहुत ही आसान है, आप आराम से जो है ऑनलाइन भर पाओगे। ठीक है, अब यहाँ से देख लीजिए कुछ और बातें बताई गई है। आवेदन पूर्ण करने के लिए जो है यहाँ पे डेट वगैरह दिया गया है। यहाँ से देख लीजिए, रजिस्ट्रेशन करने, परीक्षा शुल्क भुगतान करने, फोटो तथा हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन का प्रिंट आउट लेने के लिए जो है दिनांक छः नौ से लेकर के पाँच दस तक जो है आप आवेदन कर सकते हो, एडिट वगैरह कर सकते हो। ठीक है, संशोधन के लिए देखिए सात दस से लेकर के नौ दस तक आप जो है उसमें एडिट कर सकते हो। कोई अगर रॉन्ग मिस्टेक हो जाता है कुछ भी तो आप ये कर सकते हो। ठीक है, अब आगे देख लीजिए परीक्षा का स्वरूप यानी कि एग्जाम PTERN आपका क्या होगा। तो एग्जाम PTERN की बात करें तो नॉर्मलाइजेशन इसमें लागू होगा। ठीक है, दूसरी बात, परीक्षा का जो स्वरूप होगा वो इस प्रकार होगा, पहला चरण, दूसरा चरण। पहले चरण में आपका जो है कौशल जांच किया जाएगा और दूसरे चरण में लिखित परीक्षा ली जाएगी। अब देखिए पहले चरण में जो है आपका क्या किया जाएगा, कौशल जांच परीक्षा जो है दो पत्र का होने वाला है। इसमें क्या होगा, हिंदी आंसू लेखन की जांच, यानी कि आपको जो है 500 शब्दों को 50 शब्द प्रति मिनट के स्पीड से जो है 10 शब्द तक जो है आपको 10 मिनट तक जो है हिंदी श्रुतिलेख दिया जाएगा, इसे आपको लिखना होगा। ठीक है, अब इसी तरह से इंग्लिश की बात करें तो कंप्यूटर की जो आई मीन कंप्यूटर की भी जांच की जाएगी। इसमें एम एस वर्ड पे आपको कितनी नॉलेज है, एम एस एक्सेल पे कितनी नॉलेज है, एम एस एक्सेल पे जो है पाई चार्ट और बार चार्ट वगैरह आप बनाने आता है आपको या नहीं, इस पर जो है ध्यान दिया जाएगा। एम एस एक्सेल जो डेटा तैयार है उसको एम एस पावर पॉइंट में जो है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन पे स्लाइड वगैरह आप बना सकते हो या नहीं, ये भी देखा जाएगा। ठीक है, अब आगे देख लीजिए कुछ और बातें बताई गई है। 25-25 अंक के हिसाब से जो है परीक्षा जो है 150 अंकों का होगा, जो कि 90 मिनट का होगा। 90 मिनट में आपको जो है 150 अंक दिए जाएंगे। अगर मैं द्वितीय चरण की बात करूं तो यहाँ पे हिंदी भाषा का ज्ञान 25 प्रश्न 75 नंबर आपको मिलेगा। अंग्रेजी भाषा ज्ञान की बात करूं तो 25 प्रश्न 75 अंक यहाँ भी मिलेगा, यानी कि एक प्रश्न 3 नंबर का होगा और परीक्षा जो आपकी 3 घंटे की होगी। जीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और तर्क तथा मानसिक क्षमता जांच से जो है क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, अब आगे देख लीजिए, आपको पथ-, प्रथम पत्र में जो है 30% अंक लाना अनिवार्य है, अदरवाइज आपको दिक्कत आ जाएगी। 100 प्रश्न पूछे जाएंगे ओवरऑल और 300 अंकों की परीक्षा होगी। अब यहाँ से देखिए syllabus इन्होंने बड़ा सा डिटेल से डाल, डाल रखा है, तो मैं आप लोगों के लिए बता दूं कि syllabus के लिए अलग से मैं वीडियो बनाना चाहता हूं, तो आप लोग नीचे कमेंट करके syllabus लिखोगे तो ये वीडियो कल ही मैं आप लोगों के लिए ला दूंगा कि इसको कैसे पढ़ना है। एक एक टॉपिक वाइज जो है syllabus आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। देखिए syllabus बहुत बड़ा है, मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका टाइम बिल्कुल भी जो है वेस्ट हो जाए। ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान में आपको रखना है। और अब मैं यहाँ से फिर से एक बार बता दूं, आपके पास काफ़ी कम समय है, तो जब भी ऑनलाइन हो तो ऑनलाइन जो है आपको समय रहते कर लेना चाहिए, ताकि किसी भी तरह की कोई भी समस्या से आप जो है दो चार आपको ना होना पड़े। तो चलिए वीडियो में कोई भी अगर आपको दिक्कत हो, कोई भी क्वेश्चन अगर आपको पूछना हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। बाय द वे जेएसएससी के जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं, जितने भी एग्जामिनेशन अभी तक कंडक्ट कराए गए हैं, उसके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को यहाँ से आप ले सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे आप मुझे मेल कर सकते हो। अगर आप इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को साझा भी करें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए फिर से आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.